नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे। दोस्तों MPGK SPECIAL QUESTION SERIES का आज का हमारा ये छठा लेक्चर है और आज के लेक्चर के माध्यम से हम मध्य प्रदेश के इतिहास के संदर्भ में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को, जिसमें आज का आपका जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों वो है, भोपाल गैस दुखांतिका के समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? जब दोस्तों भोपाल गैस दुखांतिका, जिसे हम भोपाल गैस कांड या भोपाल गैस त्रासदी भी कहते हैं, इसकी बात करते हैं तो ये 2 से 3 दिसंबर 1984 को घटित हुई घटना थी। और जब हम इस समय की बात करेंगे तो इस समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे अर्जुन सिंह जी, और अर्जुन सिंह जी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे और भारत के जो बात करते हैं प्रधानमंत्री थे वो थे राजीव गांधी। तो राजीव गांधी के प्रधानमंत्री कार्यकाल में और अर्जुन सिंह जी के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के कार्यकाल के दौरान ही मध्य प्रदेश में यह घटना हुई थी। यदि हम इस घटना की बात करें दोस्तों और डीप में जाकर, तो याद रखिएगा कि मिथाइल आइसोसाइनाइट, मिथाइल आइसोसाइनाइट ये गैस थी। ये आइसोसाइनाइट जो गैस थी ये एक विषैली गैस थी जो यहाँ union carbide, union carbide company में इसका काम होता था। और मिथाइल आइसोसाइनाइट जो है एक विषैली गैस थी जो कीटनाशक बनाने में काम होती थी। इस गैस का रिसाव हुआ रात को और इस रिसाव के कारण हजारों लोगों की यहाँ पर मृत्यु हुई। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि लगभग 15,000 से ज़्यादा लोग जो थे वो इस समय इस गैस रिसाव के कारण मर गए थे। इस घटना की जांच जब की गई तो दोस्तों याद रखिएगा कि इस, इस कंपनी के जो आ, बोल सकते हैं कि मालिक थे वो थे एक विदेशी जिनका नाम था एंडरसन। एंडरसन जो इस कंपनी के मालिक थे वो फरार हो गए थे। घटना के 3 से 4 दिन बाद इनकी गिरफ्तारी एयरपोर्ट से हुई और गिरफ्तारी के बाद जब इन पर केस चला गया तो केवल 2100 डॉलर के मामूली से जुर्माने के आधार पर इनको छोड़ दिया गया था। तो ये पूरी कहानी जो है वो 1984 की है, जिसमें यूनियन कार्बाइड कंपनी के जो मालिक थे एंडरसन थे, उनको केवल 2100 डॉलर के जुर्माने पर छोड़ दिया गया था और हमारे मध्य प्रदेश के लगभग 15,000 से ज़्यादा लोग जो थे वो इसमें जान गंवा चुके। और केवल लोगों ने जान ही नहीं गंवाई, आज भी यदि हम देखते हैं तो इस गैस दुर्घटना के जो दुष्प्रभाव वो हमें दिखाई पड़ते हैं। कई सारे लोगों ने अपनी आंखें खो दी, किसी किसी को सांस की बीमारी हो गई, जो बच्चे पैदा हुए वो अपंग डिसेबिलिटीज़ के साथ बच्चे पैदा हुए हैं। तो इसका एक दुर्गामी जो दुष्प्रभाव है वो हमें दिखाई पड़ते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में काकू के नाम से कौन प्रसिद्ध था? तो काकू के नाम से जब प्रसिद्धि की बात करते हैं तो ठाकुर रणमत सिंह जो हैं ये मध्य प्रदेश में काकू के नाम से प्रसिद्ध थे इस विद्रोह के दौरान। जब हम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात करते हैं तो ये विद्रोह 10 मई अठारह को ऑफिशियली स्टार्ट हुआ था। और यहाँ जो मेरठ के सैनिक थे उन्होंने यहाँ से विद्रोह का प्रारंभ किया। सैनिक जो थे वो दिल्ली की तरफ कूच कर गए। दिल्ली में इन्होंने लाल किले को चारों तरफ से घेर लिया और लाल किले में इस समय जो भारत के सम्राट थे, मुगल सम्राट जिन्हें कहा जाता था, वो थे दोस्तों बहादुर शाह जफर। कौन थे? बहादुर शाह जफर, जिन्हें हम बहादुर शाह द्वितीय के नाम से भी जानते हैं। बहादुर शाह जफर जो है ये जफर नाम से शायरी लिखते थे, इसलिए इनका नाम पड़ा बहादुर शाह जफर। ठीक है। अच्छा, ये जो बहादुर शाह जफर थे इनके पास ये गए और इन्होंने क्रांति का जो नेता चुना था वो नेता किसको चुन लिया? इनको चुन लिया। मतलब 80 वर्षीय एक वृद्ध जिनको भारत का सम्राट माना जाता था, इन्हें इन्होंने क्रांति का नेता चुना। दोस्तों अगर इसके पहले की बात करते हैं तो क्रांति का जो प्रारंभ था उसका तात्कालिक कारक था वो आपको याद रखना चाहिए। तत्कालिक कारक जो था वो था चर्बी वाले कारतूस की घटना। चर्बी वाले कारतूस की घटना की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पर नई राइफल आई थी जिसको बोलते थे इनफील्ड राइफल। उस राइफल के प्रयोग को लेकर एक बात ये थी कि इसमें गाय और सुअर की चर्बी के कारतूस प्रयोग होने की बात थी। और ऐसे में कहीं ना कहीं मंगल पांडे जो थे हमारे, उन्होंने 29 मार्च को 29 मार्च को विरोध कर दिया, क्योंकि गाय और चुअर की सुअर की जो चर्बी है वो हमारे हिंदू और मुस्लिम धर्म में सही नहीं मानी गई थी, इसीलिए कहीं ना कहीं इसका विरोध किया गया है। तो दोस्तों मंगल पांडे ने विरोध किया, चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से मना कर दिया और ऐसे में उन्होंने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को कुछ अंग्रेज सैनिकों को मार दिया। इनको गिरफ्तार कर लिया गया, मुकदमा हुआ और अप्रैल में मंगल पांडे को फांसी दे दी गई थी। ये याद रखना है। मंगल पांडे की फांसी के बाद क्रांति जो थी उसने अपना जो बोल सकते हैं एक रूप धारण किया है दोस्तों। ठीक है। अच्छा, जब हम इस क्रांति की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में भी इस क्रांति के कहीं ना कहीं बोल सकते हैं जड़ें जमी हुई। मध्य प्रदेश में दोस्तों तीन जून, मध्य प्रदेश में तीन जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांति का प्रारंभ होता है नीमच से। कहाँ से प्रारंभ होता है? नीमच से इसका प्रारंभ होता है। बाद में ये INDORE, ग्वालियर, सागर, महू, है ना, शिवपुरी आदि अलग-अलग क्षेत्रों में क्रांति का विस्तार हो गया था। लेकिन प्रारंभ कहाँ से हुई थी मध्य प्रदेश में? तो नीमच से हुई थी। यदि हम INDORE की बात करते हैं दोस्तों तो याद रखिएगा INDORE में सादत खां, इन्होंने क्रांति का नेतृत्व किया था। याद रखेंगे जो मंडलेश्वर वाला इलाका है, खरगोन मंडलेश्वर, यहाँ से हम भीमा नायक की बात करते हैं कि भीमा नायक जो थे इन्होंने क्रांति का नेतृत्व किया था। यदि हम बात करें तो क्रांतिकारी जो थे उन्होंने जो शिवपुरी और शिवपुरी की बात कर लेते हैं, शिवपुरी जो है और ग्वालियर जो है, इसके बीच जो संचार व्यवस्था थी, इस पूरी व्यवस्था को हमारे क्रांतिकारियों ने ध्वस्त कर दिया था। कब कर दिया था? 14 जून अठारह सौ सत्तावन को। और कहीं ना कहीं जो ग्वालियर का क्षेत्र था वहां पर बोल सकते हैं कि हमला किया तो ग्वालियर के जो में सिंधिया राजघराना था और बोल सकते हैं यहाँ के जो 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 कैप्टन थे ब्रिटिश, उन्होंने डर के मारे आगरा में शरण ली थी। कहाँ पर शरण ली थी दोस्तों, याद रखिएगा, आगरा में शरण ली थी डर के। ठीक है, अगर हम इस क्रांति की बात करें तो दोस्तों ग्वालियर में और झांसी में यहाँ पर क्रांति के नेतृत्व के तौर पर आपको दिख रहेगा झांसी की रानी लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई जो थी उन्होंने इस क्रांति का नेतृत्व किया। यहाँ पर तात्या टोपे के साथ, तात्या टोपे के साथ इन्होंने क्रांति में कहीं ना कहीं बोल सकते हैं अपना योगदान दिया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो याद रखिएगा रानी लक्ष्मीबाई जो है वो 18 जून 18 जून अठारह को अपने झांसी क्षेत्र को बचाते हुए, संघर्ष करते हुए, ह्यूरोज के साथ लड़ते हुए, किसके साथ? ह्यूरोज के साथ लड़ते हुए शहीद हो गई थी दोस्तों, याद रखना है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम था मणिकर्णिका। बचपन का नाम क्या था इनका? मणिकर, मणिकर्णिका था, ठीक है, याद रखिएगा। और 9 नवंबर को, 9 नवंबर 1828 को इनका जन्म हुआ था। याद रखिएगा कब हुआ था? 9 नवंबर 1828 को इनका जन्म हुआ था। जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों अगर पूछा जाता है तो वाराणसी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। अच्छा, झांसी की रानी जो लक्ष्मीबाई थी इनके पति का नाम अगर पूछा जाता है तो याद रखिएगा गंगाधर राव। गंगाधर राव जो था इनके पति का नाम था और दामोदर राव इनके पुत्र का नाम था। गंगाधर राव की मृत्यु के बाद अपने दत्तक पुत्र दामोदर को उन्होंने कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि जो अल्पवयस्क था उसकी संरक्षिका बनते हुए शासन स्टार्ट किया था। लेकिन लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति के बाद जब झांसी को हड़प लिया गया तो फिर ये संघर्ष में शामिल हुई और इन्होंने लंबे समय तक वीरता के साथ संघर्ष किया और 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को यूरोज के साथ लड़ते हुए ये शहीद हो गई थी। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये इतना इंपॉर्टेंट जो विद्रोह था वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि विद्रोह के प्रतीक के रूप में क्या हुआ तो याद रखिएगा रोटी और कमल। रोटी व कमल जो था यहाँ पर विद्रोह के प्रतीक के रूप में प्रयोग किए गए थे। ठीक है, अच्छा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर हम बात करें तो जहां हम भोपाल की बात करते हैं तो भोपाल में जो भोपाल की बेगम थी, ठीक है, तो भोपाल की जो बेगम थी उनका नाम था सिकंदर। भोपाल की सिकंदर बेगम जो थी इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। इसके अलावा सिंधिया घराने ने, सिंधिया घराने ने अंग्रेजों का साथ दिया। होलकर जो घराना रहा इन्होंने भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों का साथ दिया था, ना कि भारतीयों का साथ दिया था। ठीक है, अवंतीबाई, रानी अवंतीबाई का नाम आप लोगों ने सुना होगा दोस्तों। रानी अवंतीबाई जो थी उन्होंने याद रखिएगा मंडला से क्रांति की कमान संभाली थी। रानी अवंतीबाई ने मंडला से क्रांति की कमान संभाली थी, ये आपको याद रखना। ठीक है, और सादत खां जो थे उन्होंने INDORE में विद्रोह की कमान कब की थी, तो याद रखिएगा सादत खां ने एक जुलाई से, एक जुलाई को INDORE में विद्रोह का कमान संभाली थी, ये आपको ध्यान रखना। ठीक है, चलिए, और एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखेंगे कि जो बड़वानी वाला इलाका था वहां से टाट्या भील, किसने?
टाट्या भील जो हैं वो बड़वानी वाले इलाके से आदिवासी समूह के साथ क्रांति में निकल पड़े थे। तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित मध्य प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो मैंने आप लोगों को बता दिए, इसको आपको नोट करके रखना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका, प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन कहता है झंडा सत्याग्रह से संबंधित है। झंडा सत्याग्रह से संबंधित है जबलपुर। याद रखिएगा कि झंडा सत्याग्रह जो है वो जबलपुर से स्टार्ट हुआ था। एक्चुअल में हुआ क्या था, याद रखिएगा कि उन्नीस सौ तेईस, 1923 में 18 मार्च के दिन, 18 मार्च 1923 को, ये उस समय की घटना है जब जबलपुर नगर पालिका में कांग्रेस को बहुमत प्राप्त हुआ और कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हमारे क्रांतिकारी लोग थे उन्होंने जो जबलपुर का भवन था, जिसको हम बोलते हैं वहाँ का जो हॉल था, टाउन हॉल, वहाँ पर उसकी छत पे तिरंगा फहरा दिया। लेकिन यहाँ पर जो अंग्रेज जनरल था उसने हमारे तिरंगों को निकाल के फेंक दिया और पैर से रूंध दिया। यह बात हमारे क्रांतिकारियों को बहुत आक्रोश करने वाली थी। फलतः हमारे क्रांतिकारियों ने क्या किया, झंडा सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया। याद रखिएगा, इसको प्रारंभ करने के लिए नागपुर को चुना और नागपुर से झंडा सत्याग्रह किया, जहां पर देवदास गांधी, क्या नाम लिखा, देवदास गांधी, ये गांधी जी के पुत्र थे, इन्होंने यहाँ पर झंडा सत्याग्रह को नेतृत्व दिया था। किसने दिया था नेतृत्व झंडा सत्याग्रह को? देवदास गांधी ने। यह सत्याग्रह इसलिए किया जा रहा था कि हम हमारे देश का हमारा तिरंगा झंडा फहरा सकें, मतलब झंडा फहराने के अधिकार के लिए यह झंडा सत्याग्रह किया गया था। आपको याद रखना है कहां से, जबलपुर से। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार कहता है घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह कब किया गया? तो जब घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह की बात करते हैं तो याद रखना 1930। जो घोड़ा डोंगरी है ये बैतूल में है। ये कहां पर है दोस्तों? बैतूल में है। बैतूल में घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह हुआ, जो कि गांधी के नमक सत्याग्रह से प्रेरित था। याद रखिएगा, जो किससे प्रेरित था? गांधी जी के नमक सत्याग्रह से प्रेरित घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह था। यहाँ पर आपको याद रखना कि आदिवासियों के द्वारा सत्याग्रह किया गया था। किसके द्वारा सत्याग्रह किया गया था? आदिवासियों के द्वारा। आदिवासी जो थे वो गुंजन सिंह कोरकू के नेतृत्व में, किसके? याद रखिएगा गुंजन सिंह कोरकू, ये नाम याद रखिएगा। इनके नेतृत्व में आदिवासी जंगलों से अपने कंधे पर कंबल और हाथों में लाठी लेकर इस सत्याग्रह के लिए निकल पड़े थे, जो कब की घटना है? 1930 की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच। प्रश्न नंबर पांच कहता है कि भारत, मध्य प्रदेश में कहां से भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ किया गया था? तो सबसे पहले हम यदि बात करें भारत छोड़ो आंदोलन की तो 8 अगस्त को, है ना, ये इंपॉर्टेंट डेट है, 8 अगस्त को 1942 को बंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में, बंबई के कौन से मैदान में दोस्तों? ग्वालिया टैंक मैदान में एक बैठक हुई।
और इस बैठक के बाद निर्णय किया गया कि हम भारत छोड़ो को करने वाले हैं। और भारत छोड़ो आंदोलन जो था वो 9 अगस्त 9 अगस्त 1942 को गांधी जी की सार्वभौमिक घोषणा के बाद शुरू हो गया था। और जैसे ही 9 अगस्त को ये गांधी जी के घोषणा के बाद शुरू हुआ, वैसे ही मध्य प्रदेश में भी इसका प्रारंभ हुआ। यदि हम गांधी जी की घोषणा की बात करते हैं तो उन्होंने वैश्विक भारतीय स्तर पर उन्होंने इसको शुरू किया था और मध्य प्रदेश में यदि हम बात करते हैं तो इसका प्रारंभ विदिशा से होता है। ठीक है, विदिशा से इस आंदोलन को प्रारंभ करने के लिए एक प्रस्ताव लेकर आए थे जिसको बोला गया था भेलसा प्रस्ताव। कौन सा प्रस्ताव बोला गया था? भेलसा प्रस्ताव कहा गया, जिसके बाद ये आंदोलन शुरू हुआ। बाद में ये आंदोलन जबलपुर से और भी व्यापक तरीके से फैलाया गया था, याद रखना है। ठीक है, अब हम भारत छोड़ो की जब बात कर रहे थे तो याद रखना है कि जैसे ही भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा महात्मा गांधी के द्वारा की गई तो उन्होंने दो बातें यहाँ पर कही। एक तो ये कि मेहर अली ने, किसने? मेहर अली ने जो भारत छोड़ो का नारा दिया था उसको गांधी जी ने लेते हुए कहा कि अंग्रेजों भारत छोड़ो, और दूसरी तरफ गांधी जी ने अपना नारा दिया करो या मरो। करो या मरो का नारा किसने दिया? गांधी जी ने यहाँ पर दिया, याद रखिएगा। और इसके बाद भारत में बड़े पैमाने पर इस आंदोलन का प्रारंभ हुआ, किंतु आंदोलन की घोषणा के बाद गांधी समेत जो बड़े-बड़े नेता थे इन सभी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। कौन से ऑपरेशन के तहत? तो याद रखिएगा ऑपरेशन जीरो आवर। कौन सा ऑपरेशन चलाया था? ऑपरेशन जीरो आवर के तहत ये बड़े-बड़े नेता गिरफ्तार कर लिए गए। गांधी जी को पुणे के आगा खां पैलेस में गिरफ्तार करके रखा गया। यहाँ पर इनके साथ सरोजनी नायडू और कस्तूरबा भी साथ थी। इसके अलावा अन्य नेताओं को अलग-अलग जगह पर गिरफ्तार करके रखा गया था। जब गांधी और बड़े-बड़े नेता गिरफ्तार हो चुके थे तो ऐसी परिस्थिति में कुछ अन्य हमारे नेता थे, क्रांतिकारी लोग थे, जिसमें आपको याद रखना है राम मनोहर लोहिया जी। राम मनोहर लोहिया जी के साथ साथ कौन-कौन लोग थे उनके बारे में याद रखेंगे। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण के साथ यहाँ पर एक और याद रखेंगे अच्युत पटवर्धन। ये तीन इंपॉर्टेंट नाम थे। और एक और इंपॉर्टेंट नाम जो आपको याद रखना है अरुणा आसफ अली। जो अरुणा आसफ अली थी ये भी इस आंदोलन में इंपॉर्टेंट भूमिका निभाने वाले थे। तो कहीं ना कहीं ये चारों लोग थे जो भूमिगत होकर आंदोलन करने वाले थे। इसमें वो याद रखिएगा तीन लोग थे ये जिन्होंने भूमिगत रहकर इस आंदोलन को, क्रांतिकारी गतिविधियों को बढ़ावा दिया। और अरुणा आसफ अली जो थी इन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए ग्वालियर टैंक मैदान में झंडे फहराने के साथ साथ ये एक्टिविटियों को जारी रखा था। ठीक है, तो ये नाम आप इंपॉर्टेंट रूप से याद रखेंगे। ठीक है, तो ये पूरा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जो था वो चल रहा था। हमारे मध्य प्रदेश में भी बड़े पैमाने पर चला। मध्य प्रदेश में ये विदिशा से प्रारंभ हुआ, बाद में जबलपुर में इसको व्यापक रूप मिला। भोपाल में यदि हम बात करते हैं तो भोपाल में इस आंदोलन को शंकर दयाल शर्मा, कौन?
शंकर दयाल शर्मा जी ने इसको आगे बढ़ाया, जबकि ग्वालियर ग्वालियर में इस आंदोलन को नेतृत्व प्रदान कर रहे थे अटल जी, श्रीमान अटल बिहारी वाजपेयी, स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी इस क्रांतिकारी संघर्ष का हिस्सा थे और अटल जी ने ग्वालियर से इसको नेतृत्व प्रदान किया था, ये याद रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि मध्य प्रदेश में व्यापक रही है, याद रखना है। मैंने कुछ भारतीय लेवल पर भारत छोड़ो का भी आपको थोड़ा सा बता दिया है ताकि आपको याद रहे, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर छह। दोस्तों प्रश्न नंबर छह क्या कहता है? प्रश्न नंबर छह कहता है मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड क्या है? तो मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहलाता है, किसे कहते हैं? तो याद रखना है पादुका नरसंहार को। चरण पादुका नरसंहार जो है ये कहलाता है आपका मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड। एक्चुअल में मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड इसको क्यों कहते हैं उसको जाते हैं तो याद रखिएगा कि चौदह जनवरी, चौदह जनवरी 1931 की बात है। 14 जनवरी 1931 को जो बुंदेलखंड वाला इलाका है, ये बुंदेलखंड में हुआ था ना, इसलिए इसको बुंदेलखंड सत्याग्रह भी कहते हैं ना, बुंदेलखंड का जलियांवाला बाग। तो बुंदेलखंड जो है यहाँ पर आपको पता है कि छतरपुर है, ठीक है। तो छतरपुर का एक जगह थी जिसका नाम था चरण पादुका गांव है। अब चरण पादुका गांव में उर्मिल नदी के किनारे पर, कौन सी नदी के किनारे पर दोस्तों? उर्मिल नदी के किनारे पर बोल सकते हैं हम, उर्मिल नदी के किनारे पर मकर संक्रांति के दिन, किस दिन? मकर संक्रांति के दिन कुछ लोग जो थे वो शांतिपूर्ण सभा कर रहे थे। अब जो शांतिपूर्ण सभा चल रही थी उस सभा में फिशर नाम के, क्या नाम था? फिशर नाम के अंग्रेजी अफसर ने अंधाधुंध गोलियां चलाने की बात कर ली, ठीक है। और गोलियां जब चलाई गईं इसमें कई सारे लोग मारे गए और कई सारे लोग घायल हो गए। ये जब आपने नरसंहार देखा कि निहत्थी भीड़ शांतिपूर्ण अपनी एक सभा कर रही है, उस सभा पर एक व्यक्ति आता है अंग्रेज और वो गोलियां चलवा देता है, तो इसको देखते से ही कहीं ना कहीं हमें जलियांवाला बाग की याद आ जाती है। इसीलिए चरण पादुका में हुए इस नरसंहार को जलियांवाला बाग के से तुलना की जाती है और इसे कहते हैं मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड या बुंदेलखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड। अब जब जलियांवाला बाग हत्याकांड की बात हुई है तो जलियांवाला बाग कांड को भी थोड़ा सा समझते हैं। तो याद रखिएगा कि अंग्रेज सरकार ने एक एक्ट पारित किया था जिसका नाम था रॉलेट एक्ट। अब जो रॉलेट एक्ट अंग्रेज सरकार ने पास किया था, कब किया था? 19 मार्च 1919 को। अब आपका ये जो रोलेट एक्ट आया था इसका विरोध हुआ बड़े पैमाने पर। इसको गांधी ने काला कानून कहा। गांधी ने इसको क्या बोल दिया? काला कानून, जिसमें ना अपील ना वकील ना दलील का प्रावधान था, केवल संदेह के आधार पर आपको गिरफ्तार कर लिया जाता था और डायरेक्ट जेल हो जाती थी। तो इस काले कानून के विरोध में देशव्यापी आंदोलन हुआ और इस आंदोलन का हिस्सा थे अमृतसर में दो व्यक्ति। अमृतसर में यदि हम बात करते हैं तो डॉक्टर सतपाल और किचलू। कौन? डॉक्टर सतपाल और किचलू जो थे वो इस आंदोलन को अमृतसर में लीड कर रहे थे। तो डॉक्टर सतपाल और किचलू की गिरफ्तारी हो गई। इस गिरफ्तारी को विरोध जताने के लिए बैसाखी के दिन, किस दिन दोस्तों याद रखना है, बैसाखी के दिन जल्ली नामक व्यक्ति के एक बाग में, क्या नाम था?
जल्ली नामक एक व्यक्ति था, इसका बाग था जिसको बोला जाता था जलियांवाला बाग। इस जलियांवाला बाग में लोग इस दिन इकट्ठा हुए, कई सारे लोग इकट्ठा हुए। किस लिए इकट्ठा हुए दोस्तों? शांतिपूर्ण सभा के लिए, विरोध जताने के लिए। अब जब शांतिपूर्ण सभा चल रही थी, इस बात की जानकारी मिलती है जनरल डायर को। जनरल डायर अपने सैनिकों के साथ आता है और इस पार्क में यहाँ पर लोग इकट्ठा थे बहुत सारे, और यहाँ पर सैनिक ऐसे लाइन बना के खड़ा हो गए और सैनिकों ने अंधाधुंध गोलियां, आंख बंद करके गोलियां चलाना शुरू कर दी लोगों के ऊपर। और इन गोलियों के चलाने के कारण लगभग एक हज़ार से ज़्यादा लोग हमारे मारे गए थे। इस भीषण हत्याकांड को जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानते हैं, जो किसके द्वारा? जनरल डायर के द्वारा अंजाम दिया गया था दोस्तों। निहत्थी भीड़ पर गोलियां चला दी गई थी जो कि शांतिपूर्ण सभा कर रही थी। और ये पूरी घटना कब हुई थी? तो याद रखिएगा तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को यह घटना घटित हुई थी अमृतसर के जलियांवाला बाग में। इसीलिए इस भीषण जनसंहार को देखते हुए जलियांवाला बाग कहा गया है मध्य प्रदेश के किसको? चरण पादुका सत्याग्रह को। ठीक है, चलिए इस ये जो ये जो ये पूरा जो हत्याकांड हुआ था इसके विरोध में हमारे कई सारे लोगों ने उपाधियों का भी त्याग किया था। जैसे गांधी जी ने अपनी केसर हिंदी की उपाधि त्याग दी थी। इसके अलावा रविंद्रनाथ टैगोर जो थे उन्होंने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी, है ना। तो ऐसे कई सारे लोगों ने अपनी उपाधियों का भी त्याग किया था। और इस हत्याकांड की जांच के लिए अंग्रेज ने हंटर आयोग बनाया था। इस आयोग ने कहा कि जो जनरल डायर है वो निर्दोष है। जनरल डायर को निर्दोष पाया गया और उसे सोने की तलवार, स्वॉर्ड ऑफ ऑनर दिया गया और उसे ब्रिटिश सरकार का शेर कहा गया। भारत में भी इसकी जांच के लिए एक समिति बनाई थी जिसको बोला जाता था मदन मोहन मालवीय समिति। ये जो समिति बनी थी इसके गांधी जी भी एक सदस्य थे और इस समिति ने जनरल डायर को दोषी ठहराया था और उसके खिलाफ कार्यवाही की बात की थी। लेकिन दोस्तों जनरल डायर को कहीं ना कहीं आ, कोई सजा नहीं हुई, वो फ्री घूमता रहा। और उसको याद रखिएगा कि हमारे उधम सिंह जी ने उन्नीस सौ चालीस में लंदन में मारा था। जो जनरल डायर था उसको उन्नीस सौ चालीस में उधम सिंह, सरदार उधम सिंह जी ने मार दिया था, गोली मार दिया था लंदन में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट QUESTION है आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात कहता है कि सिवनी में किस नेता ने गांधी चौक पर नमक सत्याग्रह किया था? नमक सत्याग्रह की बात हो रही है तो यहां पर याद रखिएगा दुर्गा शंकर मेहता। दुर्गा शंकर मेहता जी थे जिन्होंने सिवनी में गांधी चौक पर नमक सत्याग्रह किया था। अब याद रखना कि बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को गांधी जी ने साबरमती आश्रम गुजरात से, साबरमती आश्रम गुजरात से दांडी के नवसारी तक दांडी यात्रा की थी। और इस यात्रा में गांधी जी के साथ 78 प्लस वन, एक गांधी जी और उनके साथ 78 लोग, टोटल 79 लोग ये गए थे यात्रा प्रारंभ करते हुए। गांधी जी ने यात्रा प्रारंभ की और 5 अप्रैल को गांधी जी पहुंचते हैं दांडी में और 6 अप्रैल को गांधी जी नमक कानून तोड़ते हैं और 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़ने के साथ ही गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ करते हैं। और जैसे कि गांधी जी ने यहाँ पर आंदोलन किया, दांडी यात्रा की, वैसे ही देश के अलग-अलग भागों में भी दांडी यात्राएं करके हमारे नेताओं ने, क्रांतिकारियों ने नमक कानून तोड़ने का काम किया था। तो मध्य प्रदेश में भी कहीं ना कहीं ये नमक सत्याग्रह, नमक कानून तोड़ने का काम हुआ होगा। तो मध्य प्रदेश में गांधी चौक पर दुर्गा शंकर मेहता ने ये काम किया था। इसके अलावा मध्य प्रदेश के अलग-अलग इलाके में भी इस प्रकार की गतिविधियां घटित हुई थी। यदि हम बात करें तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में भी इस प्रकार की गतिविधियां हुई थी, जैसे कि छह अप्रैल, 6 अप्रैल 1930 को, 6 अप्रैल 1930 को जबलपुर में, याद रखेंगे 6 अप्रैल 1930 को जबलपुर में किसने, सेठ गोविंद दास, किसने, सेठ गोविंद दास ने और द्वारका प्रसाद मिश्र ने, किसने, द्वारका प्रसाद मिश्र ने ये जो, ये जो पूरी यात्रा थी, ये जो सत्याग्रह था, ये इसको अंजाम दिया था। और रायपुर में यदि हम बात करते हैं तो रायपुर में पंडित रविशंकर शुक्ल ने, कितने, रविशंकर शुक्ल जो थे पंडित जी, इन्होंने इस सत्याग्रह को किया था। तो ये आप नाम याद रखेंगे। अच्छा, ये जो नमक सत्याग्रह किया गया था, इसके माध्यम से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था। ये सविनय अवज्ञा आंदोलन जो था वो 1930 से 1932 तक और 1932 से 1934 तक दो चरणों में होता है। पहले चरण की यदि हम बात करते हैं तो गांधी जी ने दांडी यात्रा के बाद इस सत्याग्रह को शुरू किया, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन किया और इसी बीच में हुआ गांधी और इरविन के बीच में समझौता, जिसको हम बोलते हैं गांधी इरविन समझौता। अब गांधी इरविन समझौते में जो शर्तें की गई थी, बातचीत की गई थी, उसके तहत गांधी जी सविनय अवज्ञा को छोड़कर दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए कांग्रेस का प्रतिनिधि बनकर लंदन जाने वाले थे। और हुआ यही कि गोलमेज सम्मेलन जो था उसमें जाने के लिए गांधी जी ने गांधी इरविन समझौते के तहत हाँ भर दी थी और फिर गांधी जी लंदन गए थे दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए, लेकिन वहां गांधी जी को बेइज्जती झेलनी पड़ी। अंततः गांधी जी वापस आए और वापस आकर देश में सविनय अवज्ञा को फिर से स्टार्ट कर दिया। लेकिन एक लंबे गैप के बाद और आंदोलन की एक दीर्घ अवधि तक चलने के बाद लोगों का इंटरेस्ट जब कम लगा तो अंततः गांधी जी ने 1934 में आंदोलन को पूरी तरह समाप्त कर दिया था। याद रखेंगे तो पहले चरण में ये और दूसरे चरण में आंदोलन 1934 में पूरी तरीके से समाप्त हो गया था। ठीक है, तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन था जिसके बारे में याद रखना है। और टोटल कितने गोलमेज सम्मेलन हुए थे तो याद रखेंगे 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे लंदन में। तीनों गोलमेज सम्मेलन में अंबेडकर जी ने भाग लिया था, लेकिन गांधी जी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए गए थे कांग्रेस के प्रतिनिधि बनकर। मतलब कांग्रेस ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, अगर ये क्वेश्चन पूछ लेता है तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आपका प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ कहता है कि दयानंद सरस्वती ने मध्य प्रदेश में कहाँ आर्य समाज की स्थापना की थी। अब देखो आर्य समाज की स्थापना कहाँ की थी, इसको इसको जानने से पहले थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं आर्य समाज के बारे में कि मध्य प्रदेश में आर्य समाज की शाखा कहाँ खोली गई है, ये तो जानना ही है, लेकिन सबसे पहले ये तो जाने कि आर्य समाज क्या था। तो याद रखिएगा कि आर्य जो शब्द होता है इसका मतलब होता है श्रेष्ठ या फिर प्रगतिशील। और जब समाज के संदर्भ में इसकी बात कर लेते हैं तो एक ऐसा समाज जो प्रगतिशील है, श्रेष्ठ है, उसे ही हम आर्य समाज कहेंगे। आर्य समाज की स्थापना यदि हम बात करें, शाखा की स्थापना मध्य प्रदेश में देखें तो खंडवा में की गई थी। जब क्वेश्चन आ जाए कि दयानंद सरस्वती ने मध्य प्रदेश में कहाँ इसकी शाखा खोली थी तो खंडवा में खोली थी। लेकिन आर्य समाज की स्थापना की बात करेंगे तो याद रखना है कि दस अप्रैल, दस अप्रैल 1875 में दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी, जिसका मुख्यालय दिल्ली में है। और इसके तहत इन्होंने परंपरागत जो शिक्षा प्रणाली है, मूल्य है, उनको स्थापित करने की बात की और वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लोटो का नारा दिया। ये किसके द्वारा? दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। दयानंद सरस्वती जी की हम बात करें तो याद रखिएगा इनका जन्म हुआ था 12 फरवरी 1824 को और इनके बचपन का नाम था मूल शंकर। क्या नाम था इनके बचपन का नाम? मूल शंकर था। ये गुजरात में जन्मे व्यक्ति थे, ठीक है। कहाँ जन्मे थे ये? गुजरात में जन्मे थे, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आपका प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ क्या कहता है? मध्य प्रदेश में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? आपका उत्तर है प्रभाकर डुंडीराज। मध्य प्रदेश में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया था प्रभाकर डुंडीराज। लेकिन हम देश में बात करें तो भारत में असहयोग आंदोलन का प्रारंभ हुआ था 1920 में। नागपुर अधिवेशन जो हुआ था, नागपुर अधिवेशन के बाद इसका प्रस्ताव पास किया और गांधी जी ने 1920 में असहयोग आंदोलन का प्रारंभ किया, जिसको प्रारंभ करते समय गांधी ने कहा कि हम ऐसी सरकार का असहयोग करने की बात कर रहे हैं जो शोषणकारी है, ठीक है। तो असहयोग का मतलब था शोषणकारी सरकार के साथ सहयोग नहीं करना है। ये आंदोलन शुरू किया जो कि एक अहिंसक आंदोलन था। लेकिन दोस्तों 5 फरवरी 1922 को जब हमारे क्रांतिकारी एक जुलूस निकालकर जा रहे थे, आंदोलनकारी एक जुलूस निकालकर जा रहे थे, तो स्थानीय क्षेत्र में एक थाना था जिसके पुलिसकर्मियों ने इन पर लाठीचार्ज कर लिया। जो आंदोलनकारी भीड़ थी उसने गुस्सा होकर पुलिसकर्मियों को थाने में बंद करके उसमें आग लगा दी और इस घटना के कारण कहीं ना कहीं गांधी जी क्षुब्ध हुए थे। ये आग लगाने की घटना जो थी जिसमें लगभग 23 पुलिसकर्मी जल के मर गए थे, इस घटना को हम नाम देते हैं चौरा चोरी कांड। कौन सा कांड था ये? चौरा चोरी कांड था, उत्तर प्रदेश गोरखपुर। उत्तर प्रदेश गोरखपुर जो है यहीं पर इस भीड़ ने इस थाने में आग लगा दी थी लाठीचार्ज की घटना के बाद। अहिंसक गतिविधियों को देखते हुए गांधी जी का मन क्षुब्ध हुआ और इसलिए गांधी जी ने 11 फरवरी को असहयोग आंदोलन वापस लेने की घोषणा कर दी थी, जिसने देश के युवा वर्ग में एक प्रकार से असंतोष कर दिया, उनको निराश कर दिया। तब जाकर जो चंद्रशेखर आज़ाद हैं वो भी एक अलग एक संस्था का निर्माण करते हैं और मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास मिलकर स्वराज पार्टी का गठन करते हैं। ये अलग-अलग बातें थी। लेकिन असहयोग आंदोलन की यदि हम बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में प्रभाकर डुंडीराज ने इसका नेतृत्व किया था। हमारे हमारे मध्य प्रदेश में INDORE, सागर, जबलपुर और रायपुर, कौन-कौन से? INDORE, सागर, जबलपुर और रायपुर, ये प्रमुख केंद्र हुए काय के? असहयोग आंदोलन के। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 10। जब प्रश्न नंबर 10 की बात करते हैं तो क्वेश्चन आता है महात्मा गांधी जी ने खंडवा की यात्रा कब की थी? तो आपका उत्तर होगा 1921 में महात्मा गांधी जी ने खंडवा की यात्रा की थी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है स्वामी विवेकानंद जी ने अपने जीवन काल में किस नगर की दो बार यात्रा की थी? तो इन्होंने खंडवा की दो बार यात्रा की थी अपने जीवन काल में। ठीक है, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में मैं अपने पिछले लेक्चर में आपको डिटेल में बता चुका हूं, तो आपको यदि देखना है तो आप पिछले लेक्चर को जाकर देख सकते हैं, जिसके लिंक कमेंट बॉक्स में आपको दिख जाएगी। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 कहता है कि आदिवासियों की संगठित सेना ने किसके नेतृत्व में विद्रोह किया था? तो आपका उत्तर होगा भीमा नायक। भीमा नायक जिनका जन्म हुआ था बड़वानी में, भीमा नायक जिनका जन्म हुआ था बड़वानी ने, उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मंडलेश्वर से हमारे आदिवासी समूह को इकट्ठा करके नेतृत्व प्रदान किया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह कहता है कांग्रेस का सम्मेलन उन्नीस सौ उनचालीस में प्रदेश के किस शहर में हुआ था? तो याद रखेंगे जबलपुर। उन्नीस सौ उनचालीस का कांग्रेस का जो सम्मेलन था वो जबलपुर, जिसको त्रिपुरी कहते हैं, यहाँ हुआ था। इस सम्मेलन की अलग बात यह थी कि इस सम्मेलन में अध्यक्ष पद को लेकर, इस सम्मेलन में अध्यक्ष पद को लेकर गांधी जी ने, गांधी जी ने अपना एक प्रतिनिधि रख दिया था। गांधी जी ने जिनको चुना था उनका नाम था पट्टाभी सीतारमैया। पट्टाभी सीतारमैया जो थे उनको गांधी जी ने अपना उम्मीदवार चुना था। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जो कि 1938 में भी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, वो उन्नीस सौ उनचालीस में भी कांग्रेस के अध्यक्ष का चुनाव जीत गए थे और कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए थे सुभाष चंद्र बोस। तो कहीं ना कहीं गांधी जी को यह बात अच्छी नहीं लगी कि उनका प्रतिनिधि हार गया और सुभाष चंद्र बोस जो थे वो अध्यक्ष बन गए थे। इसमें बीच में वाद विवाद हुआ और उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद उन्होंने एक मई को फॉरवर्ड ब्लॉक, कौन सी संस्था की बात करेंगे, फॉरवर्ड ब्लॉक नामक संस्था की स्थापना कर दी थी दोस्तों, याद रखना। तो ये जो पूरा सम्मेलन था इसको हम त्रिपुरी अधिवेशन के नाम से जानते हैं कांग्रेस के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट जो है वो है प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह कहता है रानी दुर्गावती ने किस क्षेत्र में शासन किया था? तो याद रखेंगे रानी दुर्गावती ने गोंडवाना क्षेत्र में, जिसको हम गढ़कटंगा भी कहते हैं। क्या कहते हैं?
गढ़कटंगा भी कहते हैं, जिसका केंद्र है जबलपुर। जिसका केंद्र क्या है? जबलपुर। इस क्षेत्र में रानी दुर्गावती जी ने शासन किया था, जो भारत की वीर वीरांगना रही हैं, याद रखना है। नेक्स्ट इसमें एक और चीज याद रखेंगे कि रानी दुर्गावती की जब हम बात कर रहे हैं तो इनके बारे में कुछ और डिटेल को देखते हैं कि रानी दुर्गावती जी जो हैं, इनका जन्म हुआ था 5 अक्टूबर को 1524 को। 5 अक्टूबर 1524 को रानी दुर्गावती जी का जन्म हुआ था और इनकी शादी हुई थी दलपत शाह से। कहाँ हुई थी? दलपत शाह से गौड़ वंश में, ठीक है, जबलपुर में। दलपत शाह जी जो थे वो शादी के 4 वर्ष में ही इनकी देहांत हो गया और इस समय जो रानी दुर्गावती और दलपत शाह का पुत्र था जिसका नाम था वीर नारायण, जो वीर नारायण इनका पुत्र है वो अल्पवयस्क है, 3 साल की उम्र थी वीर नारायण की इस समय। तो इस अल्पवयस्क स्थिति में वीर ये पॉसिबल नहीं था कि ये अकेले शासन कर पाएं, तो रानी दुर्गावती जो थी वो वीर नारायण की संरक्षिका बन गई और वीर नारायण की संरक्षिका बन के रानी दुर्गावती ने शासन प्रारंभ कर दिया इस पूरे क्षेत्र पर और बेहतर तरीके से बहादुरी के साथ शासन किया रानी दुर्गावती ने। लेकिन, लेकिन 1564 में दोस्तों याद रखिएगा कि 1564 में अकबर के सेनापति, अकबर के सेनापति का नाम था आसफ खां। आसफ खां ने इस क्षेत्र पर आक्रमण किया और रानी दुर्गावती ने पहले तो इनको हरा दिया, लेकिन बाद में जब आसफ खां ने दोबारा से अटैक किया है मजबूत होने के बाद, तो रानी दुर्गावती युद्ध लड़ते लड़ते कमजोर पड़ गई और जब इन्हें लगा कि मैं हारने वाली हूं तो इन्होंने अपनी कटार से स्वयं बलिदान कर दिया और शहीद हो गई। ठीक है, याद रखिएगा। तो ऐसे में ये जो पूरी कहानी थी ये रानी दुर्गावती की मैंने आप लोगों को बता दी। ठीक है, अच्छा, रानी दुर्गावती का जन्म जो 5 अक्टूबर को मैंने बताया, याद रखिएगा कि ये यूपी के बांदा जिले में हुआ था। कहाँ हुआ था? बांदा जिले में, यूपी में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट QUESTION की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दोस्तों प्रश्न 15। प्रश्न 15 कहता है चंद्रशेखर आजाद ने किस दूसरे नाम के साथ क्रांतिकारी गतिविधियों का संचालन किया था? तो याद रखिएगा कि चंद्रशेखर आजाद ने पंडित हरिशंकर ब्रह्मचारी के नाम से क्रांतिकारी गतिविधियों का संचालन किया था। चंद्रशेखर आजाद जो मध्य प्रदेश से संबंधित हैं, मध्य प्रदेश के वर्तमान अलीराजपुर में, याद रखिएगा वर्तमान अलीराजपुर में भाबरा में जिसका नाम अब भाबरा में जिसका नाम अब चंद्रशेखर आजाद नगर है, यहां पर हुआ था। कब हुआ था इनका जन्म? 23 जुलाई 1906 को। और चंद्रशेखर जो थे वो बचपन से ही क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए निकल गए थे, जैसे ही होश संभाला था उसके बाद इन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम दिया इस नाम के साथ। जो चंद्रशेखर आजाद थे इनकी मृत्यु हुई थी 27 फरवरी 1931 को। कहाँ हुई थी? इलाहाबाद में। याद रखेंगे इलाहाबाद में अल्फ्रेड पार्क में। इलाहाबाद के कौन से पार्क में? अल्फ्रेड पार्क में इनकी मृत्यु हुई थी। इस पार्क का नाम अब चंद्रशेखर आजाद पार्क रख दिया गया है। इस समय ये अंग्रेजों से मुठभेड़ कर रहे थे। जब इनकी बंदूक में एक गोली बची तो इन्होंने बोला कि भाई मैं आज़ाद हूं तो आज़ाद ही हमेशा रहूंगा, इसीलिए इन्होंने खुद को गोली मार ली और शहीद हो गए थे हमारे चंद्रशेखर आजाद जी। चंद्रशेखर आजाद जो है, इन्होंने 1928 में एक संगठन बनाया था, जिस संगठन का नाम था Hindustan socialist republic association. Hindustan socialist republic association जो था वो चंद्रशेखर आजाद के द्वारा बनाया गया एक संगठन था, क्रांतिकारियों का संगठन था, ठीक है। और यदि हम इनके माता-पिता की बात करते हैं तो पंडित सीताराम, याद रखेंगे कि पंडित सीताराम जो थे वो इनके पिताजी थे और इनकी माता का नाम था, याद रखेंगे कि पिता का नाम पंडित सीताराम था लेकिन इनकी माता का नाम था जगरानी देवी। जगरानी देवी चंद्रशेखर आजाद की माता जी का नाम था, ये आपको याद रखना, ठीक है। तो ये चंद्रशेखर आजाद की कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो आपको ध्यान रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका दोस्तों प्रश्न नंबर 16। प्रश्न नंबर 16 कहता है कि मध्य प्रदेश का पहला नगर निगम है। मध्य प्रदेश का पहला नगर निगम जबलपुर में कहां पर स्थापित किया गया था? याद रखना है जबलपुर में स्थापित किया गया था। जब पूछा जाएगा कि जबलपुर में कब स्थापित किया गया था तो याद रखेंगे अठारह को। अठारह को जबलपुर में नगर निगम स्थापित किया गया था। अब नगर निगम की यदि हम बात करते हैं तो नगर निगम तो स्थानीय स्वशासन का विषय हो गया भाई। स्थानीय स्वशासन के विषय की यदि हम बात करते हैं तो याद रखिएगा कि ये गांधी जी के विचारों से प्रेरित व्यवस्था थी, जिसमें गांधी जी ने स्थानीय स्वशासन पंचायत को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया था। यदि हम भारत में बात करें तो भारत में SAMVIDHAN के अकॉर्डिंग सारी व्यवस्था होती है और जिस स्थानीय प्रशासन की हम लोग बात करते हैं ये मूल SAMVIDHAN में नहीं था। तो याद रखिएगा 1992 में सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट प्रस्तावित किया गया जो 1993 में लागू हुआ। तो ये जो 93 का अमेंडमेंट रहा है सेवेंटी फोर्थ, इसके माध्यम से SAMVIDHAN में 12वीं अनुसूची जोड़ी गई थी। कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? 12वीं अनुसूची। और ये 12वीं अनुसूची जो जोड़ी गई थी इसमें नगरीय स्थानीय स्वशासन की बात की गई थी और इसके ही तहत पूरे देश में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है, जो कि राज्य सूची का विषय कहीं ना कहीं दिया गया है कि इस प्रकार की व्यवस्था जो होगी वो राज्यों को करनी पड़ेगी। यदि हम पूरे देश में नगर निगम की बात करते हैं तो याद रखिएगा कि भारत में सोलह सौ सत्तासी में पहली बार मद्रास में नगर निगम की स्थापना की गई थी। कहाँ? मद्रास में नगर निगम की स्थापना की गई थी पहली बार सोलह सौ सत्तासी में, ठीक है। और वायसराय जो लॉर्ड रिपिन थे, उनका नाम है लॉर्ड रिपिन। लॉर्ड रिपिन का नगरीय स्थानीय स्वशासन की स्थापना में बहुत इंपॉर्टेंट योगदान है, इसलिए हमारे यहाँ पर स्थानीय प्रशासन के जनक जो है वो लॉर्ड रिपिन को माना जाता है, याद रखना है। यदि प्राचीन काल में बात करते हैं तो चोल साम्राज्य ने इस प्रकार की व्यवस्था प्रारंभ की थी, लेकिन आधुनिक काल में अगर बात करें तो लॉर्ड रिपिन ने इसको व्यवस्थित तरीके से लागू करने की बात कही है। अच्छा, यहाँ पर याद रखिएगा कि 12वीं अनुसूची में जो स्थानीय स्वशासन की बात की गई है नगरों में, उसमें तीन प्रकार की व्यवस्था करने की बात बोली है। पहले में बोलते हैं नगर पंचायत, क्या बोला है कि त्रिस्तरीय व्यवस्था आएगी, और जो त्रिस्तरीय व्यवस्था आएगी उस त्रिस्तरीय व्यवस्था में पहले क्या होगी, नगर पंचायत, दूसरी व्यवस्था होगी नगर पालिका और तीसरी व्यवस्था होगी नगर निगम। दोस्तों जो नगर निगम की व्यवस्था होगी वो ऐसे महानगरों में किए जाने का प्रावधान किया गया है जहां की जनसंख्या तीन लाख से ज्यादा होगी। जहां की जनसंख्या क्या होगी? तीन लाख से ज्यादा होगी। यहां पर तीस से लेकर, सॉरी चालीस से लेकर तो सत्तर पार्षदों का एक पूरा ग्रुप हो सकता है, ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन चालीस से सत्तर के बीच में पार्षदों की संख्या होगी। जो पार्षद होंगे और जो महापौर होगी, इनका चुनाव जो होता है वो प्रत्यक्ष तौर पर करने की बात कही गई कि प्रत्यक्षता इनका चुनाव किया जाएगा। लेकिन जो नगर निगम का अध्यक्ष होता है, नगर निगम का स्पीकर जो होता है, उसका चुनाव पार्षदों के बीच से, किसके बीच से? पार्षदों के बीच में से ही किया जाता है अप्रत्यक्ष तौर पर। तो याद रखिएगा कि किस प्रकार से पूरी व्यवस्था होती है, ठीक है। नगर निगम की स्थापना करते समय या स्थानीय स्वशासन, जो नगरीय स्थानीय स्वशासन है उसकी स्थापना करते समय इनको अट्ठाईस विषय, अठारह विषय सौंपे गए। कितने विषय? अठारह विषय इनको सौंपे गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, एक और बात इंपॉर्टेंट याद रखेंगे कि मध्य प्रदेश में इस पूरी व्यवस्था को लाने के लिए जो नगर पालिका, याद रखेंगे नगर पालिका एक्ट जो है वो सबसे पहले दोस्तों लाया गया था 1957 में और इसको 1961 में संशोधित भी किया गया था, जो आपको इंपॉर्टेंट तरीके से याद रखने की जरूरत है। अगर हम SAMVIDHAN में बात करेंगे तो SAMVIDHAN में आर्टिकल नंबर 243 में ये व्यवस्था की गई है। कौन सा? आर्टिकल नंबर 243 में। मध्य प्रदेश में यदि हम बात करते हैं तो वर्तमान में 16 नगर निगम है। कितने? 16 नगर निगम है मध्य प्रदेश में, ये आप लोगों को ध्यान रखना, ठीक। चलिए, ये पूरी व्यवस्था किससे संबंधित थी? नगर निगम और स्थानीय शासन से संबंधित, जो मैंने आपको डिटेल में थोड़ा सा बताने का प्रयास किया है। अगले प्रश्न की तरफ जाते हैं। प्रश्न नंबर 17 क्या कहता है? किशोर बंदीगृह स्थापित किए गए हैं। तो याद रखिएगा इसका उत्तर है जबलपुर और नरसिंहपुर, मतलब दोनों में, दोनों में ही ये स्थापित किए गए हैं, ठीक है, किशोर बंदीगृह, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर 18। प्रश्न नंबर 18 क्या कहता है? मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर में है, ठीक है, इसकी दो खंडपीठ हैं, एक खंडपीठ INDORE में है तो दूसरी खंडपीठ कहाँ है? दूसरी खंडपीठ है दोस्तों ग्वालियर में। ग्वालियर और INDORE में मध्य प्रदेश की खंडपीठ है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। जो ये खंडपीठ है ग्वालियर और INDORE की, इसकी स्थापना की गई थी 28 नवंबर 1968 में, ठीक है, 28 नवंबर 1968 में इनकी स्थापना की गई थी। यदि मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की बात कर लेते तो याद रखना है कि जो मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय है जबलपुर का, वो महाराजा जो गोकुल दास हैं, क्या नाम है महाराजा का? गोकुल दास, महाराजा गोकुल दास जी के द्वारा बनाया गया एक भवन था 1889 में। कब बनवाया था ये भवन? 1889 में बनवाया था, जिसके वास्तुकार थे हेनरी इरविन। कौन थे? Henry Irwin. ये जो भवन था, इनका महल था, इसी महल में हमारी जो, जो जबलपुर का न्यायालय है वो आज बना हुआ है, जिसकी दो खंडपीठ INDORE और ग्वालियर में है और तीसरी खंडपीठ भोपाल में प्रारंभ होने वाली है। मध्य प्रदेश में यदि हम न्यायालय की बात करते हैं तो व्यवस्थित तौर पर 2 जनवरी 2 जनवरी 1936 को ये न्यायालय बनाया गया था। कहाँ? नागपुर में। कहाँ पर स्थापित किया गया था दोस्तों? नागपुर में। नागपुर में ये जो बनाया गया था ये 1935 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत बनाया गया था। लेकिन आपको पता है कि 1947 में हम लोग आज़ाद हुए। आज़ाद होने के बाद मध्य प्रदेश का बाद में व्यवस्थित तौर पर पुनर्गठन किया गया। तो पुनर्गठन के बाद यदि हम बात करते हैं तो 2 जनवरी 1956 को मध्य प्रदेश की हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी, जो ये जबलपुर में जो है वो, ठीक है, जो गोकुलदास जी के महल में जो आज स्थापित है, उसकी स्थापना व्यवस्थित तौर पर संवैधानिक आधार पर 2 जनवरी 1956 में की गई थी। इस हाई कोर्ट के जो पहले न्यायाधीश थे, जिसको हम मध्य प्रदेश के पहले मुख्य न्यायाधीश भी बोलते हैं, वो थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह। मोहम्मद हिदायतुल्लाह जो थे वो मध्य प्रदेश के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। अगर मध्य प्रदेश में वर्तमान मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं दोस्तों, तो याद रखना है मोहम्मद रफीक। मोहम्मद रफीक जो हैं वो मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं हाई कोर्ट के। और पहली महिला मुख्य न्यायाधीश की यदि बात करते हैं तो याद रखना है सरोजनी सक्सेना। सरोजनी सक्सेना जो है ये मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश रही हैं, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। यदि हाईकोर्ट की यदि हम बात कर रहे हैं दोस्तों तो याद रखना है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 भाग 6 के अंतर्गत हाई कोर्ट की व्यवस्था की गई है, जिसके तहत कहा गया है कि भाई देश में ए राज्य, देश में हर राज्य का एक हाई कोर्ट होगा, जरूरत पड़ने पर एक से अधिक राज्यों के लिए भी एक हाई कोर्ट हो सकता है और मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट भी इसी के तहत बनाया गया, याद रखना है। अगर मध्य प्रदेश और साथ ही साथ पूरे देश में हाई कोर्ट के न्यायाधीश की बात करें तो याद रखना है कि ये बासठ वर्ष की आयु तक रह सकते हैं, कोई न्यूनतम आयु निर्धारित नहीं है और इनकी जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा होती है। राष्ट्रपति जो होता है वो इनको नियुक्ति करता है सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश और संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श के पश्चात। ठीक है, तो आपको ये व्यवस्था किसके संदर्भ में याद करना है, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के संदर्भ में भी याद करना होगी। वर्तमान में पूरे भारत में 25 हाई कोर्ट हैं। सबसे नवीनतम हाई कोर्ट जो बना है दोस्तों वो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश का हाई कोर्ट बना है सबसे नवीनतम हाई कोर्ट। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 19 की बात करते हैं। आपका प्रश्न नंबर 19 क्या कहता है, मध्य प्रदेश में जवाहरलाल नेहरू POLICE अकादमी कहाँ है? तो याद रखेंगे सागर में है। कहाँ पर है? सागर में। प्रश्न नंबर 20 क्या कहता है, 19 अगस्त 2018 को INDORE में लोकार्पित की गई खुली जेल का नाम बताइए। तो INDORE में लोकार्पित की गई खुली जेल जो है वो है देवी अहिल्याबाई खुली कॉलोनी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट QUESTION है QUESTION नंबर 21, ये कहता है कि वर्तमान राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो याद रखेंगे हिम्मत कोठारी जो है वो वर्तमान राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। वित्त आयोग क्या है? तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में भारतीय संविधान के आर्टिकल, आर्टिकल नंबर 243 क्लॉज झ, इसमें कहा गया है कि पंचायतों के आर्थिक स्थिति की समीक्षा करने के लिए हर पांच वर्ष में, कितने वर्ष में, हर पांच वर्ष में वित्त आयोग का गठन किया जाएगा राज्यपाल महोदय के द्वारा। ये जो वित्त आयोग का गठन किया जाता है हर पांच वर्ष में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। पहली बार मध्य प्रदेश में जो वित्त आयोग का गठन किया गया था दोस्तों वो याद रखेंगे चौदह जून चौदह जून 1994 को मध्य प्रदेश में पहली बार वित्त आयोग का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष का नाम याद रखेंगे जय, याद रखेंगे श्री सवाई सिंह। कौन थे? श्री सवाई सिंह जो थे वो इसके पहले अध्यक्ष हुआ करते थे, या पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? सवाई सिंह मध्य प्रदेश में, जो 14 जून 1994 को बना था। ठीक है, अच्छा, आ, कितने वर्ष के लिए बनता है? ये हर पांच वर्ष में बनता है और वर्तमान में कौन है? हिम्मत कोठारी, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, केंद्रीय स्तर पर भी वित्त आयोग होता है जो आर्टिकल नंबर 280 के तहत होता है, जो भी हर पांच साल में बनाया जाता है। ठीक है, जो केंद्र और राज्यों के बीच में वित्त के बंटवारे के लिए, उसके सिस्टम को सेट करने के लिए ही वो बनाया जाता है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 22 की बात करते हैं। प्रश्न नंबर 22 कहता है होलकर वंश की स्थापना किसने की थी? आपका उत्तर होगा मल्हार राव होलकर ने की थी। अगला प्रश्न है ग्वालियर के सिंधिया वंश की स्थापना किसने की थी? तो याद रखेंगे राणोजी सिंधिया ने ग्वालियर के सिंधिया वंश की स्थापना की थी। मैं अभी केवल स्थापनाकार के नाम बता रहा हूं। अगला जो हमारा लेक्चर होगा ना वो मध्य प्रदेश के प्रमुख ऐतिहासिक वंशों को लेकर होगा, तो उसमें मैं इसको लेकर और डिटेल में आप लोगों से चर्चा करूंगा। ठीक है, फिलहाल प्रश्न नंबर 24 आपका क्या कहता है, इसमें सही कूट चुनने को दिया गया है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। सूची एक में राजाओं के नाम दिए हैं और सूची दो में उनकी राजधानी या क्षेत्रों के नाम दिए हैं। राजा भोज का संबंध किससे है? तो याद रखेंगे राजा भोज का संबंध धार से है। रानी दुर्गावती का संबंध कहाँ से है? गोंडवाना से है। समुद्रगुप्त का संबंध कहाँ से? तो याद रखेंगे समुद्रगुप्त का संबंध है विदिशा से, और अशोक का संबंध कहाँ से? उज्जैन से। तो इस प्रकार से ए का थर्ड, बी का फोर, सी का सेकंड और डी का वन जोड़ी बनती है। तो यहाँ पर देखो ए का थर्ड कहाँ दिया हुआ है? यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, ए का थर्ड, बी का फोर कहाँ दिया, ये दिया हुआ है, सी का टू यहाँ दिया है और डी का वन दिया है, मतलब आपका उत्तर हो जाएगा डी। इनको आप अलग अलग से भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि जरूरी नहीं है कि ये क्वेश्चन इसी प्रकार से आए। हो सकता है कि पर्टिकुलर राजा भोज को लेकर दे दे तो आपको धार याद रखना है, दुर्गावती को लेकर दे दे तो आपको गोंडवाना याद रखना है, समुद्रगुप्त को लेकर दे दे तो विदिशा और अशोक को लेकर दे दे तो उज्जैन। मध्य प्रदेश में इन राजाओं का संबंध इन इन जिलों से रहा है, याद रखना। ठीक है, चलिए आज के इस क्वेश्चन, आज के इस क्वेश्चन लेक्चर का आपका आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, जो कहता है कि निम्न नगरों में से प्राचीन व नवीन नामों को संबद्ध कीजिए। एक तरफ इन नगरों के प्राचीनतम नाम दिए हुए हैं, दूसरी तरफ इनके वर्तमान नवीन नाम दिए हुए हैं। आपको जोड़ी बनाना है कि कौन सा ऐसा शहर है जिसके प्राचीन नाम वर्तमान के नवीन नाम से संबद्ध नहीं है। जैसे महिष्मती, महिष्मती जो है वो महेश्वर को कहते थे, बिल्कुल सही है। चेदी को आज कहते हैं खजुराहो, ये भी बिल्कुल सही है। वत्स को ग्वालियर कहते हैं, ये भी सही है। लेकिन दशपुर जो है, दशपुर दोस्तों कहते हैं मंदसौर को। दस, दशपुर किसका नाम है? मंदसौर का नाम है। तो यहाँ पर सोहागपुर नहीं हो सकता, इसका मतलब ये गलत है, आपका उत्तर हो जाएगा डी। तो इस प्रकार से आज फिर हमने हमारे सफलतम 25 क्वेश्चंस पर डिस्कस किया है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आ रहे हैं और समझ में भी आ रहा होगा। अगले लेक्चर में फिर, फिर से मिलते हैं अगले 25 क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बहुत बहुत धन्यवाद।